Amazon Pay merchant onboarding training में आपका स्वागत है। Amazon पे यूपीआई के द्वारा मर्चेंट अब अपने बैंक अकाउंट में डायरेक्टली और तुरंत पेमेंट ले सकते हैं, वो भी सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करते हुए, जो कि इस समय की बहुत बड़ी ज़रूरत है। अमेज़ॉन कस्टमर्स के द्वारा मर्चेंट अपना बिजनेस बढ़ा सकते हैं, उनको और उनके ग्राहकों को टाइम टू टाइम रिवॉर्ड्स मिल सकते हैं और डिजिटल पेमेंट का ये एक साधन वो अपने ग्राहक को भी बता सकते हैं। मर्चेंट ऑनबोर्ड करने का पहला स्टेप ये है कि मर्चेंट ऐप में लॉगिन करें। तो आप सबसे पहले मर्चेंट को अमेज़ॉन ऐप पे लॉगिन करवाएं। अगर वो अमेज़ॉन का ऑलरेडी ग्राहक नहीं है तो पहले आप उससे अमेज़ॉन ऐप डाउनलोड कराएं, फिर उसको लॉगिन कराएं। मर्चेंट का फ़ोन नंबर डालें, फ़ोन नंबर पे ओटीपी मंगवाएं। ध्यान रहें ये वही मोबाइल नंबर है जिससे उसका बैंक अकाउंट जुड़ा हुआ हो, क्योंकि यूपीआई के लिए ये मैंडेटरी रिक्वायरमेंट है। जैसे ही ओटीपी आएगा, मर्चेंट के अकाउंट में ओटीपी सेल्फ डिटेक्ट होकर लॉगिन हो जाएगा। सेकंड स्टेप है यूपीआई क्रिएशन। यूपीआई क्रिएशन के लिए आपको अमेज़ॉन ऐप पे जाना है। पहले तो आप ये ध्यान रखें कि मर्चेंट का वही फ़ोन नंबर अमेज़ॉन से जुड़ा हुआ है जो उसके बैंक अकाउंट से जुड़ा हुआ हो। फिर अमेज़ॉन ऐप के होम पेज पे जाएं, अमेज़ॉन पे पर क्लिक करें, फिर अमेज़ॉन पे यूपीआई पर क्लिक करें। ये करते ही मर्चेंट का यूपीआई प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो वो पीछे से डिटेक्ट करेगा कौन सी सिम सेलेक्ट करनी है। आप जो सिम चूज़ कर रहे हैं वही नंबर आपके बैंक अकाउंट से जुड़ा हुआ होना चाहिए, ताकि बैंक एसएमएस भेज सके ये चेक करने के लिए कि ये करेक्ट नंबर है कि नहीं। अगर मर्चेंट का ऑलरेडी यूपीआई बना हुआ है तो ये डायरेक्टली लिंक हो जाएगा उसी यूपीआई के पिन से। इससे मर्चेंट का यूपीआई क्रिएट हो गया है। नहीं तो आप उसके लिए नया यूपीआई पिन भी बनवा सकते हैं। जैसे ही आपने मर्चेंट का यूपीआई बनवा दिया है, आपका स्टेप नंबर टू कंप्लीट हो जाएगा। स्टेप नंबर थ्री है मर्चेंट रजिस्ट्रेशन। इसमें क्या करना है कि इसमें आपको फॉर्म भरवाना है। इसकी शुरुआत होगी, फर्स्ट आपको क्यूआर कोड दिया गया है। ये जो आपको क्यूआर कोड दिया गया है वो आपको मर्चेंट के ऐप पे जाकर क्यूआर दबाकर आप वहाँ इस क्यूआर कोड को स्कैन करवाना है। स्कैन करते ही merchant will enter the flow. Allow करके वो मर्चेंट को एक टीएनसी पेज दिखाएगा। आपको टिक करके रजिस्ट्रे रजिस्टर दबाना है। क्योंकि मर्चेंट का यूपीआई ऑलरेडी क्रिएटेड है तो इसके बाद वो तुरंत बिजनेस डिटेल्स पेज पे ले जाएगा। इसमें पहले आपको मर्चेंट का शॉप नेम डालना है ऊपर, जो कि सही शॉप नेम है जो कि बाहर उसके शटर पे लगा हुआ है। फिर मर्चेंट का कैटेगरी और सब कैटेगरी सेलेक्ट करना है। ये आप अच्छे से देख के सेलेक्ट कीजिए, क्योंकि उसके बाद आपको मर्चेंट का एड्रेस डालना होगा इस पेज पर।
ये ध्यान रहे कि शॉप नेम सही डाल रहे हैं एंड एक और इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि मर्चेंट का एड्रेस और पिन कोड तो बिल्कुल सही डाल रहे हैं। वैसे तो अमेज़ॉन ऐप ये सेल्फ डिटेक्ट कर लेगा कि कौन सा सिटी है, बाकी एड्रेस आप सही डालें ताकि मर्चेंट से कभी ज़रूरत हो तो फ्यूचर फ्यूचर में उससे संपर्क करना तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। आप एड्रेस वाली लाइन में एक दो लोकेलिटी भी डालना ना भूलें। इससे ऐसा होगा कि वो जो सिटी और स्टेट बताएगा वो खुद पिकअप कर लेगा और आपका ये मर्चेंट का जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद मर्चेंट को अपने अकाउंट में मर्चेंट का जो हिस्ट्री है वो दिखेगा, जो उसका क्यूआर देख सकता है, उसके लिए क्या क्या ऑफ़र चल रहे हैं वो देख सकता है। जैसे कि सैंपल ये आपको यहाँ दिख रहा है। इस मर्चेंट के लिए कोई ऑफ़र नहीं चल रहे हैं तो ये आप अदरवाइज़ भी मर्चेंट रजिस्ट्रेशन के बाद अपने अमेज़ॉन पे में जाकर स्क्रॉल करके मर्चेंट सेंटर पे क्लिक करके हमेशा देख पाएंगे, वो अपने क्यूआर देख पाएंगे और ऑफ़र्स देख पाएंगे। अब स्टेप फोर ये है कि जो आपके पास सेकेंडरी हैंडल जो क्यूआर है, फिज़िकल क्यूआर जो है आपका, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। इस फ़िज़िकल क्यूआर को आप मर्चेंट के बैंक अकाउंट से लिंक करें। एज सून एज जैसे ही क्यूआर मर्चेंट के बैंक अकाउंट से लिंक है, इस क्यूआर पे जो पेमेंट होगा वो डायरेक्टली उसके बैंक अकाउंट में चला जाएगा और उसके लिए अगेन आपको अमेज़ॉन पे यूपीआई पे जाना है, UPI ID क्रिएट करने पे क्लिक करना है और एंटर करना है अपना UPI ID और वो फ़िज़िकल क्यूआर फ़िज़िकल क्यूआर पे जो लिखा हुआ है उसका A N Z something something at the rate A P L वो आपको यहाँ डालना है। आपको ध्यान रखना है कि वो आप एग्जैक्टली वही डालें और जो उस क्यूआर पे लिखा है। मर्चेंट का मोबाइल नंबर डालेंगे, मर्चेंट के फ़ोन पे एक ओटीपी आएगा, आपको ओटीपी का वेट करना है, फिर उस ओटीपी को वहाँ पर एंटर करना है। आप ये ओटीपी जब डालेंगे तो आपको उस पर मर्चेंट की डिटेल्स दिख जाएंगी। इसमें आपको सारी डिटेल्स दिखेंगी फ्रॉम उसका स्टोर का लोकेशन टू इट्स लोकेलिटी। इसके बाद आपको ये ऐप बोलेगा कि आपको स्टोर की इमेजेस डाल रही हैं, तो यहाँ पर आप सही इमेजेस क्लिक करके डालें जो स्टोर के फ्रंट की इमेजेस हैं, और प्लीज़ इंश्योर करें कि आप जो स्टोर फ्रंट है, जो बाहर का दुकान का शटर है, वो दिखना चाहिए। क्यूआर का मतलब है कि क्यूआर दिखना चाहिए और बाकी कोलेट्रल में अमेज़ॉन का जो आपने वहाँ पे ब्रांडिंग लगाया है वो दिखना चाहिए। जब आप ये चार इमेजेस डाल देते हैं यहाँ पे, तब जाकर आपका मर्चेंट सक्सेसफुली ऑनबोर्ड हो जाता है। जो ये एफ ओ एस ऐप है उसमें क्या-क्या एरर्स हो सकते हैं, क्या करना नहीं करना, ये सारे स्टेप पाँच आपको अच्छे से कंप्लीट करेंगे, तभी आपका Amazon Pay merchant successfully onboard हो पाएगा।